हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत हमारे YouTube channel study with reading में। स्टूडेंट, हम पढ़ रहे हैं uttar pradesh special, जो कि आने वाले exam R O A R O U P P S C जैसे एग्जामों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। हर बार जो है uttar pradesh special से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसलिए हमने uttar pradesh special टॉपिक शुरू कर दिया है। आज इसका जो है सोलहवां टॉपिक है और हमने अभी तक पंद्रह टॉपिक क्लियर कर लिया है। आज सोलहवां टॉपिक हमारा है उत्तर प्रदेश की राजनीतिक एवं प्रशासनिक व्यवस्था। उत्तर प्रदेश की राजनीतिक एवं प्रशासनिक व्यवस्था को मैंने दो पार्ट में बांट रखा है। इसका पहला पार्ट हमने कंप्लीट करा दिया है और इसका दूसरा पार्ट आज शुरू करने वाले हैं, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश पंचायती राज प्रणाली से। तो एक बार आप सभी से रिक्वेस्ट है कि बस वीडियो को लाइक शेयर comment जरूर करें। और आप सभी को अभी दिखाना चाहेंगे कि थोड़ा सा पीछे ले जाकर दिखाना चाहेंगे कि अभी तक हमने uttar pradesh special में किस कौन कौन सा टॉपिक क्लियर कर लिया है। तो यह है उत्तर प्रदेश की विशेष सूची, जिसमें हमने क्या क्या पढ़ा है। उत्तर प्रदेश का संक्षिप्त अवलोकन और लास्ट में प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन पूछे गए थे संक्षिप्त अवलोकन उत्तर प्रदेश के टॉपिक से, उसे भी कंप्लीट करा है। और उसी तरह से उत्तर प्रदेश का भौतिक विन्यास, उत्तर प्रदेश की जलवायु मृदा, प्राकृतिक वनस्पतियां, वन एवं वन्य जीव। पांचवा टॉपिक क्या था, नदियां एवं झीलें व आर्द्रभूमि। छठा टॉपिक था कृषि एवं पशुपालन, सिंचाई। सातवां टॉपिक सिंचाई एवं बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं। आठवां टॉपिक था उद्योग। नौवां टॉपिक था खनिज एवं मृदा, खनिज एवं ऊर्जा संसाधन। दसवां टॉपिक था परिवहन एवं पर्यटन। ग्यारहवां टॉपिक था हमारा उत्तर प्रदेश के इतिहास से संबंधित था, जो कि प्राचीन इतिहास से लेकर आधुनिक इतिहास एक ही वीडियो में नियर अबाउट 130 मिनट की है, आप उसको एक बार जरूर देखें। और बारहवां टॉपिक था हमारा कला एवं संस्कृति। तेरहवां टॉपिक था साहित्य एवं पत्रिकाएं, पत्र पत्रिकाएं। चौदहवां टॉपिक था उत्तर प्रदेश की जनजातियां। पंद्रहवां टॉपिक था हमारा उत्तर प्रदेश की शिक्षा व्यवस्था। और आज का हमारा टॉपिक क्या है, उत्तर प्रदेश की राजनीतिक एवं प्रशासनिक व्यवस्था। और लास्ट में हम जो है आज हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी सॉल्व करने वाले हैं। तो राजनीतिक एवं प्रशासनिक व्यवस्था को मैंने दो पार्ट में बांट रखा है। इसका एक पार्ट हमने परसों कंप्लीट किया था और आज इसका जो है सेकेंड पार्ट आज कंप्लीट कर देंगे और लास्ट में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी सॉल्व करने वाले हैं। फिर हमारा बचने वाला है इतना, उत्तर प्रदेश में महत्वपूर्ण योजनाएं और जनगणना 2011, लास्ट में बजट देखेंगे 2023-24 का, और फिर देखेंगे आर्थिक समीक्षा 2023-24, और लास्ट में हम देखने वाले हैं एक वीडियो में समसामयिक एवं एक नज़र उत्तर प्रदेश के बारे में। ठीक है, तो हम पढ़ेंगे आज राजनीतिक एवं प्रशासनिक व्यवस्था का सेकेंड पार्ट। तो ये था उत्तर प्रदेश की राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था, जिसमें हमने पढ़ा है क्या उत्तर प्रदेश के बारे में, और इसमें जो है उत्तर प्रदेश के मतलब उत्तर प्रदेश राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था, राज्य की उत्तर प्रदेश राज्य में कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका के अंतर्गत कौन-कौन से मंत्री और उप मुख्यमंत्री आते हैं, उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय किस किस न्यायपालिका के अंतर्गत अंतर्गत आते हैं, ये सभी हमने क्लियर कर लिया, ठीक है। तो जैसे कार्यपालिका में कौन कौन से मंत्री आते हैं, विधायिका में और न्यायपालिका में, ये सभी क्लियर कर लिया है पहले पार्ट में, ठीक है। उत्तर प्रदेश में मंडल कितने हैं और उन मंडलों में जो है, उन मंडलों के अंतर्गत जो है सबसे ज़्यादा जिले किस मंडल में स्थित है, ये सभी हमने देख लिया, ठीक है। तो थोड़ा सा और टॉपिक क्लियर करना है बस। उत्तर प्रदेश में नगर निगम कितने हैं, सत्रह हैं, तो उनके नाम मैंने लिख रखा है। जो सबसे बाद में सत्रहवां नगर निगम कौन सा बना था, तो वो शाहजहांपुर था, जो दो हज़ार अठारह में बना था। और उत्तर प्रदेश में जो जिले हैं उनका मुख्यालय कहाँ पर है, बाकी के जिले जैसे आपका हो गया, मैंने बताया था यहाँ पे कि अयोध्या का मुख्यालय कहाँ है, अयोध्या में। उसी तरह से आपका हो जाता है लखनऊ का मुख्यालय कहाँ है, तो लखनऊ में। और बाकी के जो अलग मुख्यालय हैं, जैसे संत कबीर नगर जिले का मुख्यालय कहाँ है, खलीलाबाद में, जो कि उनके नाम से इतर नाम रखा गया है, उनको मैंने एक वीडियो में मतलब उनको मैंने आपको बता दिया है। तो आज शुरू करने वाले हैं हम उत्तर प्रदेश की पंचायती राज प्रणाली। तो चलिए शुरू करते हैं, जिसे क्या कहते हैं, स्थानीय स्वशासन भी कहते हैं। तो इसमें देखते हैं पंचायती राज व्यवस्था में ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत आते हैं। जो पंचायती राज व्यवस्था है उसमें क्या क्या आता है, तो ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत आते हैं। यह व्यवस्था आम ग्रामीण जनता की लोकतंत्र में प्रभावी भागीदारी की सशक्त माध्यम है कि जो आम लोग होते हैं उनके उनको जो है लोकतंत्र में प्रभावी रूप से भागी एवं सशक्त बनाने का क्या तरीका है, ग्राम पंचायत का गठन करना, क्षेत्र पंचायत का गठन करना और जिला जिला पंचायत का गठन करना। अब नेक्स्ट देखते हैं, अब देखते हैं कि जो है पंचायती राज प्रणाली की शुरुआत कब की जाती है, तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा एक सुनियोजित पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना करने का मार्ग प्रशस्त किया गया। किस संविधान संशोधन के द्वारा, तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा, जो कि कब किया गया था, तो उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। अभी आगे देखने वाले हैं, बस आप सभी हमारे साथ बने रहें। तो अब आगे देखते हैं कि प्राचीन भारत के प्राचीन ग्रंथ ऋग्वेद में सभा एवं समिति के रूप में लोकतंत्र स्वायत्त शासी संस्थाओं का उल्लेख मिलता है कि प्राचीन काल में भी क्या था, लोकतंत्र था, जिसमें आपको ऋग्वेद में उल्लेख मिला है किसका, सभा एवं समिति का, जिसमें लोकतंत्र की सत्ता दिख रही थी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, राज्य में पहली बार पंचायत पंचायत की स्थापना की गई थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को हुई थी, ठीक है। सिर्फ व्यवस्था की गई थी, इसकी स्थापना की गई थी, लागू नहीं किया गया था। तो राज्य में पहली बार पंचायत की स्थापना पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को की गई थी। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा प्रदेश में 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक आधार प्रदान कर दिया गया। तो इसे संवैधानिक अधिकार कब प्रदान किया गया था, तो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी को, ठीक है। लेकिन पहली बार पंचायत की स्थापना अगर पूछे कब की गई थी, तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को।
नेक्स्ट है हमारा तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुक्रम में प्रदेश सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश पंचायती विधि अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे पारित किया गया, जो 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी से प्रदेश में लागू हुआ। अब इसे व्याख्या देते हैं आपको। उत्तर प्रदेश पंचायती राज विधि अधिनियम कब आया था? तो उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में आया था, लेकिन इसे लागू कब किया गया था? तो उत्तर प्रदेश पंचायती विधि लागू किया गया था 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं कि जो है पंचायती राज विधि अधिनियम में इसमें निम्नलिखित व्यवस्था सुनिश्चित की गई है, कौन कौन से लाभ इसमें बताए गए हैं, इसके बारे में हम देखने वाले हैं। तो पंचायतों का गठन और संरचना, कि पंचायतों का गठन कैसे किया जाएगा और उसके उसका कार्यभार किस तरह से गांव में इसको संचालित रूप से कार्य को आगे बढ़ाया जाएगा, इसके लिए जो है इसमें बताया गया है। नेक्स्ट है आपका अनुसूचित जाति, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग तथा महिलाओं के लिए आरक्षण की बात भी कही गई है किसमें, पंचायती राज व्यवस्था में, कि जो अनुसूचित जाति है यानी कि शेड्यूल कास्ट और इसके बाद अनुसूचित जनजाति यानी शेड्यूल ट्राइब और पिछड़ा पिछड़े वर्ग जो हैं और महिलाओं को किस प्रकार से आरक्षण देकर उन्हें मुख्य भूमिका की श्रेणी में लाया जा सकता है, इसका भी उल्लेख इसमें किया गया है। नेक्स्ट है आपका पंचायतों के कृत्य, शक्तियों और उत्तरदायित्व का विस्तार भी पंचायत में पंचायती संशोधन में किया गया है। नेक्स्ट है आपका पंचायतों का पंचायतों का निश्चित कार्यकाल। आपको पता है कि पंचायतों का निश्चित कार्यकाल कितना होता है, पांच वर्ष। राज्य निर्वाचन आयोग का गठन भी इसमें बताया गया है और इसके बाद राज्य वित्त आयोग की स्थापना भी पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत की गई है। आपको बस मेरे साथ बने रहना, सिर्फ देखते रहना, हर एक टॉपिक में आपको हर एक छोटे छोटे प्रश्न मिलने वाले हैं, ठीक है। मैं आपको इसका पीडीएफ दूंगा, आप इसको चाहे तो फोटो कॉपी निकलवा सकते हैं या फिर आप इसको एक बार खुद से रीड कर सकते हैं। लिखना मत, पहले सिर्फ समझते रहना और देखना है आपको। प्रदेश में 23 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी को राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना की गई है। उत्तर प्रदेश में राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना कब की गई है? 23 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी को। नेक्स्ट आपका भारतीय संविधान में अनुच्छेद 40 के तहत राज्यों को पंचायतों की स्थापना के लिए आवश्यक कदम उठाने का निर्देश दिया गया है। भारतीय संविधान में अनुच्छेद 40 के तहत राज्य को पंचायतों की स्थापना के लिए आवश्यक कदम उठाने का भी निर्देश दिया गया है कि राज्य जो है अपनी पंचायतों को पंचायतों की स्थापना करने के लिए जो महत्वपूर्ण कदम उठाना होगा वो उठा सकता है कौन, राज्य। और उसके लिए संविधान में अनुच्छेद कौन सा उसे अधिकार देता है, तो अनुच्छेद 40 अधिकार देता है राज्य को। पंचायतों को अधिक सक्षम व सुदृढ़ अधिक सक्षम व सुदृढ़ बनाने के लिए भारतीय संविधान के अनुसूची 11 में विभिन्न कार्यों को पंचायतों को हस्तांतरित किया गया है। इस अनुसूची में कुल 29 विषय हैं। आपको बस इतना याद रखना है कि पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत कुल कितने विषय हैं, तो कुल उनतीस विषय हैं, ये आपको याद रखना, ठीक है। और अगर पूछे कि पंचायती राज व्यवस्था के का जो है उल्लेख किस संविधान के किस अनुसूची में किया गया है, तो अनुसूची नंबर ग्यारह होता है, और अगर अनुच्छेद पूछे तो अनुच्छेद चालीस है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश में पंचायतों की त्रिस्तरीय व्यवस्था लागू है। उत्तर प्रदेश में पंचायतों की त्रिस्तरीय व्यवस्था लागू है। वो त्रिस्तरीय व्यवस्था कौन कौन से हैं, तो पहला है आपका ग्राम, ये ग्राम है, तो पहला है ग्राम पंचायत, दूसरा है क्षेत्र पंचायत और तीसरा है जिला पंचायत। आप कह सकते हैं कि सबसे नीचे कौन आएगा, ग्राम पंचायत, उसके ऊपर क्षेत्र पंचायत और सबसे ऊपर जिला पंचायत आएगा, जो कि उत्तर प्रदेश में पंचायतों की त्रिस्तरीय व्यवस्था को बताता है। उत्तर प्रदेश में तीन प्रकार के नगर निकाय गठित किए गए हैं। तीन, तीन पंचायती राज हैं और तीन नगर निकाय हैं। तो नगर निकाय कौन कौन सा है, तो नगर पंचायत, नगर पालिका और नगर निगम। तो सबसे छोटा नगर पंचायत, दूसरा इससे बड़ा नगर पालिका और सबसे बड़ा नगर निगम है। अब हम एक एक पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले पढ़ेंगे जिला पंचायत के बारे में, जो कि पंचायती राज के अंतर्गत आता है। तो अब देखेंगे जिला पंचायत, ठीक है, इसके बारे में पढ़ते हैं। प्रदेश की पंचायती राज की त्रिस्तरीय व्यवस्था में सबसे शीर्ष पर जिला पंचायत है, ठीक है। मैंने बताया था आपको कि सबसे शीर्ष पर कौन है, जिला पंचायत। जिला पंचायत से नीचे है क्षेत्र पंचायत और क्षेत्र पंचायत से नीचे है ग्राम पंचायत। तो जिला पंचायत प्रत्येक जिले में गठित होता है। जिला पंचायत जो है प्रत्येक जिले में गठित होता है। जिला पंचायत सदस्यों का चुनाव क्षेत्र के वयस्क जनता द्वारा किया जाता है। जिला पंचायत का जो चुनाव होता है, जो वहाँ के क्षेत्र, मतलब उस क्षेत्र में जो वयस्क जनता यानी कि अठारह वर्ष के आयु से अधिक जो व्यक्ति होते हैं वो इनको डायरेक्ट वोट देकर चुनते हैं। तो जिला पंचायत सदस्यों का चुनाव क्षेत्र के वयस्क जनता द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है आपका जिला पंचायत के अध्यक्ष उपाध्यक्ष का चुनाव चुने हुए सदस्यों द्वारा अपने सदस्यों के बीच से किया जाता है। मैंने आपको बताया था एक बार, लेकिन उसमें जो है थोड़ा सा डिफरेंस था, इसमें भी सेम वही प्रोसेस है, बट इसमें मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा। मान लीजिए ये आपका हो जाता है जिला पंचायत, ठीक है, इसके अंतर्गत हर जिले से जो जिला पंचायत सदस्य चुने जाते हैं, मान लीजिए कि दस चुने गए हैं, तो इन्हीं दसों में से जो है एक को क्या चुना जाएगा, आपका अध्यक्ष चुना जाएगा, और एक और इन्हीं दसों में से एक को क्या चुन लिया जाएगा, उपाध्यक्ष चुन लिया जाएगा, ठीक है। तो ये दो आपका अध्यक्ष और उपाध्यक्ष कहाँ से चुने जाते हैं, जो क्षेत्र पंचायत सदस्य चुने जाते हैं जनता के द्वारा, उन्हीं में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष चुने जाते हैं। नेक्स्ट हमारा जिला पंचायत का सचिव जिले का मुख्य विकास अधिकारी, जिसे सीडीओ या पंचायत या पंचायत राज अधिकारी होता है। तो जिले का सचिव, जिला पंचायत का सचिव किसे कहा जाता है, उसे कहा जाता है मुख्य विकास अधिकारी या सीडीओ, या फिर क्या कह सकते हैं, पंचायती राज अधिकारी भी कहते हैं।
नेक्स्ट है आपका जिला पंचायत अपने सदस्यों में से छह प्रकार की समितियां बनाती है। जो जिला पंचायत होता है वह अपने सदस्यों में से छह प्रकार की समितियों बनाती है जो इस प्रकार हैं। पहला आपका हो जाता है प्रशासनिक समिति, दूसरा हो जाता है नियोजन एवं विकास समिति, तीसरा है आपका शिक्षा समिति, चौथा है आपका निर्माण कार्य समिति, पांचवा है आपका स्वास्थ्य एवं कल्याण समिति और छठा क्या है जल प्रबंधन समिति। अब हम पढ़ेंगे क्षेत्र पंचायत के बारे में। जिला पंचायत के बारे में पढ़ लिया, अब हम उसे एक स्टेप नीचे किस, किसके बारे में पढ़ेंगे, क्षेत्र पंचायत के बारे में। तो त्रि त्रिस्तरीय व्यवस्था में द्वितीय स्तर पर क्षेत्र पंचायत आता है। क्षेत्र पंचायत में एक प्रमुख तथा एक उप प्रमुख एवं सदस्य होते हैं। तो क्षेत्र पंचायत में भी वही होता है, जैसे जिला पंचायत में एक क्या होते हैं, अध्यक्ष होते हैं और दूसरा उपाध्यक्ष होता है, उसी प्रकार क्षेत्र पंचायत में भी एक प्रमुख और दूसरा उप प्रमुख होते हैं और उनके साथ सदस्य भी होते हैं। सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से मतदाताओं द्वारा किया जाता है। जैसे जिला पंचायत में होता है जो प्रत्यक्ष रूप से जो जनता चुनती है, वैसे जिला क्षेत्र पंचायत में भी जनता ही चुनती है। प्रमुख तथा उप प्रमुख का चुनाव जो है सदस्यों द्वारा अपने सदस्यों के बीच से किया जाता है। सेम वही प्रोसेस है कि एक तो जिला पंचायत क्षेत्र पंचायत का सदस्य चुना जाएगा इसमें, ठीक है। तो मान लीजिए इतना बड़ा क्षेत्र पंचायत, उसमें से दस लोगों को, बारह लोगों को क्षेत्र पंचायत सदस्य चुना गया, उसी में से एक को प्रमुख और दूसरे को उप प्रमुख चुना जाएगा। क्षेत्र पंचायत का सचिव खंड विकास अधिकारी जिसे बीडीओ को कहते हैं वही होता है। तो, तो ठीक है, तो क्षेत्र पंचायत का सचिव किसे कहते हैं, तो खंड विकास अधिकारी को कहते हैं, जिसे बीडीओ भी कहा जाता है। अब नेक्स्ट देखते हैं हम ग्राम पंचायत के बारे में। ग्राम पंचायत त्रिस्तरीय व्यवस्था में सबसे निचले स्थान पर ग्राम पंचायत होता है। ग्राम पंचायत का अध्यक्ष प्रधान होता है, ठीक है। जो वर्तमान में आपके गांव में जो प्रधान होंगे उन्हें जो है क्या कहा जाता है, वो ग्राम पंचायत के प्रधान अध्यक्ष होते हैं, ठीक है। जिसका चुनाव प्रत्यक्ष रूप से ग्राम सभा के 18 वर्ष या अधिक आयु के मतदाताओं द्वारा किया जाता है। तो तीनों पंचायतों में जो है चुनाव किसके द्वारा किया जाता है, जो जनता होती है उस क्षेत्र की 18 वर्ष या उससे अधिक आयु के व्यक्तियों द्वारा उन्हें चुना जाता है। ग्राम पंचायत का प्रधान चुने जाने हेतु न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, तो न्यूनतम आयु होनी चाहिए 21 वर्ष। आपको अगर गांव का, अपने गांव का प्रधान बनना है तो आपकी न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, 21 वर्ष। इससे कम होंगे तो आप जो है गांव के प्रधान नहीं बन सकते। नेक्स्ट आपका ग्राम पंचायत के सदस्यों की संख्या का निर्धारण जनसंख्या के आधार पर किया जाता है। ग्राम पंचायत के सदस्य की संख्या का निर्धारण किस आधार पर किया जाता है, तो वहां पर जन जनसंख्या के आधार पर किया जाता है, ठीक है। जितनी जनसंख्या रहेगी उसके अंतर्गत कितने सदस्य चुने जाएंगे ये आपको विवरण दिया गया है। तो देखते हैं इनके चार स्टेप के बारे में। तो अगर जनसंख्या के क्षेत्र में देखें तो अगर एक हज़ार तक जनसंख्या है तो वहाँ पर नौ सदस्य होंगे। अगर एक हज़ार से अधिक है किंतु दो हज़ार से कम है तो वहाँ पर जनसंख्या अगर एक हज़ार से अधिक और दो हज़ार से कम है तो वहाँ पर ग्यारह सदस्य होंगे, और दो हज़ार से अधिक किंतु तीन हज़ार से कम हो तो वहाँ पर तेरह सदस्य होंगे। ये याद रखना, ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो है ग्राम पंचायत में अगर जनसंख्या एक हज़ार तक है तो वहाँ पर कितने सदस्य चुने जाएंगे? आपका ऑप्शन नौ, दस, ग्यारह, बारह ऐसे करके दे सकता है, तो आपका सही जवाब हो जाएगा नौ। चौथा पॉइंट हमारा क्या हो जाता है? चौथा पॉइंट है तीन हजार से अधिक जनसंख्या पर कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो पंद्रह सदस्य चुने जाते हैं। नेक्स्ट है कार्य संपादन हेतु, मतलब कार्य को करने के लिए ग्राम पंचायत की बैठक प्रत्येक माह में प्रत्येक माह में कम से कम एक बार होनी जरूरी है। तो कार्य संपादन हेतु ग्राम पंचायत की बैठक प्रत्येक माह में कम से कम एक बार होनी चाहिए। तो किसी ग्राम पंचायत की प्रथम बैठक उस ग्राम पंचायत के गठन के तीस दिन के भीतर होना अनिवार्य है। किसी ग्राम पंचायत की प्रथम बैठक उस ग्राम पंचायत के गठन की तीस दिन के भीतर होना अनिवार्य है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं ग्राम प्रधान को हटाने की प्रक्रिया। अगर आपके गांव में अगर ग्राम प्रधान जो बने हैं आपके गांव में, अगर वो अच्छी तरह से कार्य नहीं कर रहे हैं या कोई गलत कार्य कर रहे हैं तो उनको हटाने की क्या-क्या प्रोसेस हो सकती है उसके बारे में भी हम पढ़ने वाले हैं। तो ग्राम प्रधान को हटाने की प्रक्रिया क्या है? ग्राम प्रधान को हटाने हेतु ग्राम पंचायत द्वारा एक विशेष बैठक बुलाई जाती है। किसके द्वारा? तो ग्राम पंचायत के द्वारा। मैंने बताया था ना कि त्रिस्तरीय प्रणाली में तीन पंचायतें होती हैं, तो कौन कौन सी? जिला पंचायत, क्षेत्र पंचायत और ग्राम पंचायत। तो फिर ग्राम प्रधान को हटाने हेतु किसको बुलाया जाएगा? ग्राम पंचायत द्वारा एक विशेष बैठक बुलाई जाती है जिसकी पंद्रह दिन पूर्व सूचना देनी अनिवार्य है। तो पंद्रह दिन पूर्व किसको सूचना देनी चाहिए? ग्राम प्रधान को देनी चाहिए कि मैं तुम्हारे खिलाफ जो है एक ग्राम पंचायत की बैठक बुला रहा हूं जिसमें तुमको हटाने का प्रोसेस किया जाएगा। ठीक है, तो प्रधान को जो है पंद्रह दिन पूर्व सूचना देनी अनिवार्य है। नेक्स्ट है आपका बैठक के लिए ग्राम सभा के कम से कम एक बटा तीन सदस्यों का होना अनिवार्य है। उस बैठक में ग्राम सभा के कितने सदस्य होने चाहिए? तो टोटल के एक बटा तीन सदस्य होना अनिवार्य है। नेक्स्ट है आपका इस बैठक में ग्राम सभा के उपस्थित और मतदाता करने वाले सदस्यों के दो बटा तीन बहुमत द्वारा प्रधान को हटाया जा सकता है। ठीक है, तो हटाने में कितने लोगों का मतदान चाहिए? तो हटाने में जो है जो उपस्थित हों और मतदान करने वाले सदस्यों में दो बटा तीन बहुमत होना चाहिए प्रधान को हटाने के लिए। नेक्स्ट है आपका यदि बैठक में प्रधान को हटाने संबंधी प्रस्ताव पास न हो सका तो ऐसा दूसरा प्रस्ताव इस बैठक के एक वर्ष के बाद ही लाया जा सकता है। अगर एक बैठक में आपको प्रधान को हटाना चाहते हैं, अगर मान लीजिए प्रधान को नहीं हटा सके तो दूसरी बार अगर हटाना चाहते हैं तो दूसरा बैठक एक साल के बाद ही होगा। ठीक है, ऐसा नहीं है कि आज बैठक किए नहीं हटे तो दो महीने बाद फिर से हटाने का प्रस्ताव ले आ सकते हैं, तो ऐसा नहीं होगा। एक साल के बाद ही ऐसी प्रोसेस फिर से आप कर सकते हैं।
नेक्स्ट आपका नगरीय स्थानीय स्वशासन के बारे में हम देखने वाले हैं। नगरीय स्थानीय स्वशासन के बारे में पढ़ने वाले हैं। उत्तर प्रदेश में नगरीय स्वायत्त शासन वर्ष 1916 से शुरू किया गया है। कब से शुरू किया गया है उत्तर प्रदेश में नगरीय स्वायत्त स्वायत्त शासन? तो 1916 से। उत्तर प्रदेश में नगर निकाय तीन प्रकार से गठित किए जाते हैं। उत्तर प्रदेश में नगर निकाय तीन प्रकार से गठित किए जाते हैं। कौन कौन से? नगर निगम, नगर पालिका परिषद एवं नगर पंचायत। अब एक एक करके हम इनके बारे में पढ़ने वाले हैं। वर्ष उन्नीस सौ बानवे में केंद्र सरकार द्वारा, वर्ष उन्नीस सौ बानवे में केंद्र सरकार द्वारा चौहत्तरवां संविधान संशोधन करके भारतीय संविधान में एक नया भाग नौ का को जोड़ा गया। चौहत्तरवां संविधान संशोधन करके संविधान में कौन सा भाग जोड़ा गया? तो भाग नौ का जोड़ा गया, जिसके तहत अनुच्छेद दो सौ तिरालीस पी, दो सौ तिरालीस पी, टू फोर थ्री है, दो सौ तिरालीस पी से लेकर दो सौ तिरालीस जेड जी के तहत नगर निकाय प्रणाली के लिए विशेष व्यवस्था की गई है। तो नगर निकाय प्रणाली के लिए विशेष व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई है? तो दो सौ तिरालीस पी से दो सौ तिरालीस जेड जी तक, ठीक है। और नगर, नगर निगम के लिए केंद्र सरकार ने कौन सा संविधान संशोधन किया था? तो चौहत्तरवां संविधान संशोधन किया था, उसके द्वारा जो है भारतीय संविधान में भाग नौ का जोड़ा गया था। नेक्स्ट है चौहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद राज्य सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश स्थानीय स्वशासन कानून अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के नाम से एक कानून बनाया गया। तो चौहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद राज्य सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश स्थानीय स्वशासन कानून अधिनियम उन्नीस सौ चालीस के नाम पर उन्नीस सौ चौरानवे के नाम से एक कानून बनाया गया था। नगरों के प्रकारों की घोषणा राज्यपाल करता है। नगरों के प्रकार की घोषणा कौन करता है? राज्यपाल करते हैं। नगरपालिका को प्रादेशिक क्षेत्र, नगरपालिका का प्रादेशिक क्षेत्र राज्यपाल द्वारा अधिसूचित किया जाता है। तो नगरपालिका का जो प्रादेशिक क्षेत्र होता है उसको अधिसूचित कौन करता है? तो उसे राज्यपाल अधिसूचित करते हैं। और नगरों के प्रकारों की घोषणा भी कौन करते हैं? तो राज्यपाल करते हैं। अब हम पढ़ने वाले हैं नगर निगम के बारे में। तो नगर निगम में एक मेयर, एक उप मेयर व तीन प्रकार के सभासद होते हैं। तो नगर निगम में कौन होता है? तो एक मेयर होते हैं, तीन उप मेयर और एक उप मेयर, एक मेयर, एक उप मेयर व तीन प्रकार के सभासद होते हैं। मेयर का निर्वाचन जो है प्रत्यक्ष रूप से वयस्क जनता द्वारा किया जाता है। नगर निगम जो है कहाँ से संबंधित होता है? शहरों से। और गांवों से क्या संबंधित होता था? तो क्षेत्र पंचायत जो है ये नगरों से, ग्राम पंचायत नगरों से संबंधित होता है, सॉरी गांव से संबंधित क्या होता है? ग्राम पंचायत। उसी तरह से शहरों से संबंधित क्या होता है? नगर निगम। तो मेयर का चुनाव जो है किसके द्वारा होता है? प्रत्यक्ष रूप से वयस्क जनता के द्वारा किया जाता है। जैसे ग्राम प्रधान को चुना जाता है वैसे मेयर को भी चुना जाता है।
यह वर्ष, यह पाँच वर्ष के लिए चुना जाता है तथा पद धारण की तिथि से दो वर्ष तक उसके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता। मतलब उनको अगर हटाना है तो जब से आपने मेयर को चुना है उसके दो साल बाद ही उन्हें जो है अविश्वास प्रस्ताव लाकर हटाया जा सकता है। ऐसा नहीं कि आज आपने चुन लिया है तो एक साल के अंदर ही उनके खिलाफ जो है अविश्वास प्रस्ताव ले आए, ये नहीं हो सकता। नेक्स्ट नेक्स्ट है आपका, यदि दो वर्ष बाद अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता है और वह पारित नहीं हो, होता है तो फिर उस तिथि से पुनः दो वर्ष तक अविश्वास प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता। ठीक है, तो इसमें क्या है कि इसमें अगर दो वर्ष के मतलब दो वर्ष पर इनके दो वर्ष बाद जब ये चुने जाते हैं उसके दो वर्ष बाद इनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया जा सकता है और अगर अविश्वास प्रस्ताव पास नहीं होता है तो उसी डेट से दो साल बाद फिर से आप अविश्वास प्रस्ताव लाएंगे, एक साल के बाद नहीं ला सकते। सभासदों में तीन प्रकार के सभासद होते हैं, निर्वाचित, मनोनीत और पदेन। तो सभासदों में किस प्रकार के सभापति होते हैं? तो एक तो निर्वाचन होता है, निर्वाचित होता है, दूसरा मनोनीत तथा तीसरा पदेन होता है। निर्वाचन, निर्वाचित सदस्य प्रत्येक बोर्ड से एक एक चुने जाते हैं। निर्वाचित सदस्य जो होते हैं वो प्रत्येक वार्ड से एक एक चुने जाते हैं, जिनके लिए यह आवश्यक है कि उनका नाम निर्वाचक सूची में हो। सभासद बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? आप ये छोटा वाला मतलब जो एक लाइन के प्रश्न होते हैं उन्हें जरूर याद रखेंगे। तो सभासद बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? इक्कीस वर्ष। नगर निगम में निर्वाचित सदस्यों की संख्या साठ से कम और एक सौ दस से अधिक नहीं हो सकती। तो नगर निगम में निर्वाचित सदस्यों की संख्या साठ से कम और एक सौ दस से अधिक नहीं होनी चाहिए। पदेन सदस्यों के अंतर्गत नगर क्षेत्र वाले लोकसभा एवं राज्यसभा सदस्य तथा विधानसभा एवं विधान परिषद के सदस्य आते हैं। तो पदेन सदस्यों के अंतर्गत नगर क्षेत्र वाले लोकसभा एवं राज्यसभा सदस्य तथा विधानसभा एवं विधान परिषद के सदस्य भी आते हैं। नगर निगम के मनोनीत सदस्य राज्य सरकार द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। जो नगर निगम के सदस्य होते हैं, मनोनीत सदस्य होते हैं, वो किनके द्वारा मनोनीत किए जाते हैं? तो राज्य सरकार के द्वारा मनोनीत मनोनीत किए जाते हैं। इसके बाद नगर निगम का कार्यकाल जो है पाँच वर्ष का होता है। नगर निगम का कार्यकाल भी पाँच वर्ष का हो, होता है, लेकिन इससे पूर्व राज्य सरकार द्वारा विघटन किया जा सकता है। तो नगर निगम का विघटन किसके द्वारा किया जा सकता है? तो पहला क्वेश्चन हो जाएगा आपका राज्य सरकार के द्वारा। यह जरूरी नहीं है कि नगर निगम का कार्यकाल पाँच वर्ष के बाद ही राज्य सरकार इसको विघटित कर सकती है या कभी भी कर सकती है। लेकिन विघटन की तिथि से छह माह के भीतर चुनाव कराना आवश्यक है। अगर आपने राज्य निगर नगर निगम का जो है नगर निगम को विघटित कर दिया है तो राज्य सरकार का यह यह दायित्व हो जाता है कि छह माह के भीतर जो है वो चुनाव फिर से नगर निगम के लिए करवाएं।
अब देखते हैं नगर पालिका के बारे में। नगर पालिका परिषद के बारे में हम देखने वाले हैं। इस परिषद की रचना एक अध्यक्ष प्रत्यक्ष निर्वाचन, जिसका जो है जो नगर परिषद का अध्यक्ष होता है उसका भी चुनाव किस प्रकार से होता है, प्रत्यक्ष निर्वाचन यानी कि जनता द्वारा चुना जाता है। तो इस परिषद की रचना एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष व तीन प्रकार के सदस्यों से होती है। परिषद में निर्वाचित सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो परिषद में निर्वाचित सदस्यों की संख्या 25 से 55 तक होती है। ठीक है, 25 से 55 तक होती है, ये आप याद रखेंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं नगर पंचायत। नगर पंचायत के बारे में, नगर पंचायत में एक अध्यक्ष, इसका भी चुनाव कैसे होता है, प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है जनता द्वारा। तो नगर पंचायत में एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष, जिसे जो है अप्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है, यानी कि जब नगर पंचायत के जो सदस्य होते हैं वो अपने, जब वो नगर पंचायत के अध्यक्ष को चुन लेते हैं तो उसी अध्यक्ष में से एक को जो है अप्रत्यक्ष रूप से यही अध्यक्ष जो है उसे क्या बना देते हैं, एक को उपाध्यक्ष भी बना देते हैं। और तीन प्रकार के सदस्य होते हैं। निर्वाचित सदस्यों की संख्या 10 से कम और 24 से अधिक नहीं होनी चाहिए। आपको हर एक पंचायत में कितने सदस्य से कितने सदस्य के बीच होना चाहिए और सबसे कम और सबसे ज़्यादा से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये आपको याद रखना है। जैसे निर्वाचित सदस्यों की संख्या कितनी होनी चाहिए, 10 से कम और 24 से अधिक नहीं होनी चाहिए। इस तरह के जितने भी प्रश्न हैं आपको समझ के रखना है। पंचायतों को धनराशि का वितरण राज्य वित्त आयोग की संतुति पर किया जाता है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आप याद रखेंगे कि पंचायतों को धनराशि का वितरण कौन करता है, तो राज्य वित्त आयोग करता है। ठीक है, नेक्स्ट आपका राज्य वित्त आयोग के बारे में हम पढ़ेंगे। राज्य वित्त आयोग, राज्य का राज्यपाल प्रत्येक पांच वर्ष के बाद पंचायतों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा के लिए वित्त आयोग का गठन करता है। तो वित्त आयोग का गठन किसके लिए किया जाता है, तो पंचायतों की स्थिति की समीक्षा के लिए, यानी कि पंचायतों की स्थिति जो होती है उसकी समीक्षा के लिए राज्य वित्त आयोग का गठन कौन करता है, तो राज्यपाल करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका अनुच्छेद दो सौ तिरालीस झा के तहत राज्य वित्त आयोग के गठन करने की शक्ति राज्यपाल को दी गई है। मैंने आपको बताया है, लेकिन अगर अनुच्छेद पूछे तो अनुच्छेद जो है दो सौ तिरालीस के तहत राज्य के वित्त आयोग का गठन करने की शक्ति किसे दिया गया है, राज्यपाल को दिया गया है, जो प्रति पांच वर्ष की समाप्ति पर करेगा। नेक्स्ट है आपका प्रथम राज्य वित्त आयोग वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में गठित किया गया था। ये ये क्वेश्चन याद कर लेना और इसके बाद ये याद करना कि जो है राज्य वित्त आयोग का गठन कौन करता है, राज्यपाल करेगा। और पहली बार प्रदेश में जो है राज्य वित्त आयोग का गठन कब किया गया था, तो उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में। उत्तर प्रदेश के पंचम राज्य वित्त आयोग की सिफारिशों के अनुसार अभी तक जो है उत्तर प्रदेश में कितनी राज्य वित्त आयोग का गठन किया गया है? तो पांच, ठीक है। तो वर्तमान में पांचवा चल रहा है, इसे आप ध्यान रखेंगे। अभी मैं पांच पांचों के जो हेड हैं, पांच वित्त आयोग के जो हेड चुने गए हैं अब तक बने हैं, मैं पांचों को भी बता दूंगा। तो पहले ध्यान दें, उत्तर प्रदेश के पंचम राज्य वित्त आयोग की सिफारिशों के अनुसार पंचायती राज संस्थाओं के अंश से पंद्रह प्रतिशत, जिला पंचायत से पंद्रह प्रतिशत और क्षेत्र पंचायत तथा, एक बार फिर से देखेंगे तो अंश से पंद्रह प्रतिशत ये जिला पंचायत से चुने जाएंगे और पंद्रह प्रतिशत क्षेत्र पंचायत से तथा सत्तर प्रतिशत कहाँ से चुने जाएंगे? तो ग्राम पंचायत से, ग्राम पंचायत को दिया जाएगा। तो उत्तर प्रदेश के पंचम पंचम राज्य वित्त आयोग की सिफारिशों के अनुसार पंचायती राज संस्थाओं के अंश से पंद्रह प्रतिशत जिला पंचायत से, पंद्रह प्रतिशत क्षेत्र पंचायत से और सत्तर प्रतिशत ग्राम पंचायत को दिया जाएगा। ठीक है, जो वित्त आयोग गठित किया जाएगा, राज्य वित्त आयोग गठित किया जाएगा, उसमें जो है कितना प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत किसे दिया जाएगा? तो ग्राम पंचायत को, इसके बाद पंद्रह प्रतिशत जिला पंचायत को और पंद्रह प्रतिशत किसे दिया जाएगा? क्षेत्र पंचायत को। तो देखते हैं कि अब तक जो है उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर उत्तर प्रदेश में कितने राज्य वित्त आयोग बने हैं, तो पांच बने हैं। तो पहला कौन बने थे? तो पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष बने थे श्री चंद्रभाल, श्री भालचंद्र शुक्ल। और दूसरे कौन बने थे? श्री टी एन धर। और तृतीय कौन बने थे? तो सैयद अली ताहिर रिजवी बने थे। और इसके बाद चतुर्थ कौन बने हैं? ये बने थे श्री अतुल कुमार गुप्ता। ये क्वेश्चन पूछा गया था, आप इसको याद रखेंगे, लेकिन तब पूछा गया था जब ये चतुर्थ के क्रम के बने थे और उसी टाइम पे ro aro का पेपर हुआ था। और पांचवा अभी वर्तमान में कौन है? तो श्री आनंद मिश्रा है। हो सकता है इसे अब की बार पूछ लिया जाए, तो आप थोड़ा सा माइंड में ध्यान रखेंगे। तो पांचवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो श्री आनंद मिश्रा है। चौथा पूछा गया था, ठीक है। अब देखते हैं राज्य निर्वाचन आयोग के बारे में। राज्य निर्वाचन आयोग संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरालीस टा से या तक, तो संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरालीस टा से या तक के तहत राज्य निर्वाचन आयोग के गठन की शक्ति किसे दी गई है? तो यह भी राज्यपाल को दी गई है। वित्त राज्य वित्त आयोग के गठन का शक्ति किसे दिया गया था? तो राज्यपाल को दिया गया है। और राज्य निर्वाचन आयोग का गठन भी किसे दिया गया है? राज्यपाल को दिया गया है। तो दोनों गठन कौन करते हैं? दोनों आयोगों का गठन राज्यपाल करते हैं। राज्य निर्वाचन आयोग को ग्राम पंचायत एवं नगर पंचायत के सभी निर्वाचकों हेतु निर्वाचक नामावली तैयार करने की तैयार करने, निर्वाचकों का अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण करने की शक्ति प्रदान की गई है। तो इतना ये इंपॉर्टेंट नहीं है, एक बार फिर से पढ़ देंगे। लेकिन राज्य निर्वाचन आयोग को ग्राम पंचायत एवं नगर पंचायत के सभी निर्वाचकों हेतु निर्वाचक नामावली तैयार करने, निर्वाचकों का अधिक अधि अधीक्षण करने, निर्देशक और नियंत्रण करने की शक्ति प्रदान की गई है। किसे प्रदान की गई है ये सभी शक्तियां तैयार करने की? तो राज्य निर्वाचन आयोग को, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं एक सेकेंड स्टूडेंट। तो राज्य निर्वाचन आयोग को जो है कौन कौन सी शक्तियां प्रदान की गई है? राज्य निर्वाचन आयोग को ग्राम पंचायत एवं क्षेत्र पंचायत के सदस्यों के निर्वाचन हेतु निर्वाचक नामावली उनकी तैयार करना और उन पर जो है निर्वाचकों का अधीक्षण, ये सभी नियंत्रण करने की शक्ति किसे दी गई है? राज्य निर्वाचन आयोग को। अब देखते हैं कि उत्तर प्रदेश राज्य निर्वाचन आयुक्त वर्तमान में कौन है, तो ये है मनोज कुमार। उत्तर प्रदेश राज्य निर्वाचन आयुक्त वर्तमान में कौन है, तो ये है मनोज कुमार। और पूछे तो राज्य वित्त आयोग कौन है, तो श्री आनंद मिश्रा, मैंने आपको पहले बता दिया था। नेक्स्ट है आपका न्यायपालिका। अब हम न्यायपालिका के बारे में पढ़ेंगे। न्यायपालिका का मतलब होता है जो जो न्याय दिलाने में अपना योगदान दे। तो उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ, उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ प्रयागराज और खंडपीठ कहाँ है? लखनऊ में है। तो जो न्यायपालिका का उच्च, जो उत्तर प्रदेश की न्यायपालिका है उसका उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ कहाँ है? प्रयागराज में है। और वहीं खंडपीठ कहाँ है? तो यह है लखनऊ में। उत्तर प्रदेश में उच्च न्यायालय की स्थापना वर्ष अठारह सौ छियासठ में आगरा में की गई थी। तो उत्तर प्रदेश में उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ छियासठ में, यानी छाछठ में। और इसका जो है कहाँ पर इसे किया, मतलब इसको कहाँ पर स्थापना किया गया था? तो उच्च न्यायालय का स्थापना पहली बार कहाँ किया गया था? आगरा में। यह वर्ष अठारह सौ उनहत्तर में प्रयागराज स्थानांतरित कर दिया गया था। मतलब इसकी स्थापना के तीन साल बाद आगरा से कहाँ ले आया गया उच्च न्यायालय को? प्रयागराज में। प्रयागराज उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की स्वीकृति संख्या एक सौ साठ है। तो प्रयागराज उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की स्वीकृति संख्या कितना है? ऑप्शन चार रहेगा। इसमें से आपको एक ऑप्शन दिया जाएगा एक सौ साठ, तो सही जवाब हो जाएगा आपका एक सौ साठ, जो देश के अन्य किसी उच्च न्यायालय से अधिक है। मतलब इतना अधिक न्यायाधीशों की संख्या जो है किसी अन्य उच्च न्यायालय में नहीं है जितना उत्तर प्रदेश के उच्च न्यायालय में है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल। आपको लगेगा क्योंकि राज्य के अंतर्गत उच्च न्यायालय आता है, लेकिन राज्यपाल नहीं करेंगे। कौन करेंगे? राष्ट्रपति करेंगे। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राज्यपाल के परामर्श से एवं अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति हेतु उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श लिया जाता है। तो उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राज्यपाल के परामर्श से कौन करता है? राष्ट्रपति करते हैं, ठीक है। एवं अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति हेतु उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश से परामर्श लिया जाता है कि किसे किसे जो है उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश बनाना है और किसे जो है अन्य न्यायालय का न्यायाधीश बनाना है। ये कार्य कौन करता है? राज्यपाल करते हैं राष्ट्रपति के द्वारा।
उत्तर प्रदेश में न्यायिक सेवा को दो भागों में बांटा गया है। उत्तर प्रदेश में न्यायिक सेवा को कितने भागों में बांटा गया है? तो यह दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन सा? तो उत्तर प्रदेश सिविल न्यायिक सेवा, अभी इसके अंतर्गत कौन कौन से न्यायाधीश या कौन कौन से न्यायालय आते हैं उसको मैं बता दूंगा। तो उत्तर प्रदेश में जो न्यायिक सेवा है उसको दो भागों में बांटा गया है। उत्तर प्रदेश सिविल न्यायिक सेवा पहला हो जाता है और दूसरा हो जाता है उत्तर प्रदेश उच्च न्यायिक सेवा। अब देखते हैं उत्तर प्रदेश सिविल न्यायिक सर्विस के अंतर्गत मुंसिफ मजिस्ट्रेट और लघु न्यायाधीश आते हैं। अभी एक बार मैं इसको फिगर में समझाऊंगा आपको, तब क्लियर हो जाएगा। जबकि उच्च न्यायिक सेवा के अंतर्गत सिविल एवं सेशन जज आते हैं। तो उच्च न्यायिक सेवा के अंतर्गत कौन से सेशन आते हैं? तो सिविल एवं सेशन जज आते हैं, जिन्होंने वर्तमान में एड, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट सेशन जज कहते हैं, जिसे वर्तमान में क्या कहा जाता है? तो सेशन जज आते हैं और इसे अब वर्तमान में क्या कहा जाता है? तो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट सेशन जज कहा जाता है वर्तमान में। प्रदेश के जिलों में प्रदेश के जिलों में प्रदेश के जिलों में जिला तथा सत्र न्यायाधीश, अतिरिक्त जिला तथा सत्र न्यायाधीश, सिविल जज, लघु न्यायाधीश और सिविल जज के न्यायालय आते हैं। डोंट वरी, परेशान नहीं हो, अभी मैं फिगर से समझाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। बस आप एक बार इसे देख लें, अभी मैं आपको समझा दूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो जिले स्तर के सभी न्यायालयों पर उच्च न्यायालय का नियंत्रण रहता है। इसे आप देखेंगे कि जिले स्तर के सभी न्यायालय जो होते हैं उन पर किसका अधिकार होता है? तो उच्च न्यायालय का अधिकार होता है। अब आप यहाँ पे फिगर्स देखेंगे कि उच्च न्यायालय के अंतर्गत कौन कौन से अदालतें आती हैं। तो ये आपका हो जाएगा उच्च न्यायालय। इसके अधीनस्थ न्यायालय कौन कौन से हैं जो जिले स्तर के होती हैं? तो अधीनस्थ न्यायालय के नीचे कौन कौन से आते हैं? तो जिला एवं सत्र न्यायाधीश। इसके बाद सेकंड नंबर पर आएगा विशिष्ट न्यायालय या पारिवारिक न्यायालय, और तीसरा कौन सा आएगा? सिविल जज एवं लघु न्यायालय, लघु आदि न्यायालय। चौथा कौन सा आएगा? तो मुख्य न्यायाधीश, न्यायिक मजिस्ट्रेट, मुख्य मेट्रोपॉलिटन। ये क्वेश्चन पूछा गया है, अभी आपको आगे मिलेगा। तो मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट, मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, अपर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट, अपर मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट, ये सब जो है किसके अंतर्गत आते हैं? तो अधीनस्थ न्यायालय के अंतर्गत आते हैं। और अधीनस्थ न्यायालय पर किसका जो है नियंत्रण होता है? तो उच्च न्यायालय का नियंत्रण होता है। यही प्रश्न में पूरा बताया गया है। अब देखते हैं लोक अदालत। लोक अदालत के बारे में हम पढ़ने वाले। तो लोक अदालत के बारे में पढ़ेंगे तो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा वर्ष 1976 में भारतीय संविधान में अनुच्छेद उनतालीस का जोड़कर समान समाज के कमजोर वर्गों हेतु समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता का प्रावधान किया गया है। ये सभी आप कह सकते हैं कि जो जैसे इतना अच्छी तरह से लिखा गया है उतनी अच्छी तरह से लोगों को न्याय नहीं मिल पाता है। ये किताबी बातें हैं, कि जो किताबों में लिखी सिर्फ गई हैं इसको न्याय दिलाने के लिए इतना अभी जो है ज़मीनी स्तर पर कार्य नहीं हो रहा है, आप ऐसे कह सकते हैं, ठीक है। क्योंकि आपको पता है कि जिसके हाथ में पैसा है उसी का सब कुछ न्याय है, चाहे वो गलत किया हो या सही किया हो। तो सिर्फ ये किताबों में लिखा गया है कि लोक अदालत के बारे में, लोक अदालतों की स्थापना क्यों की गई थी, क्योंकि जो गरीब तबके के लोग हैं, जो निचली स्थान पर स्थित हैं, उनको भी न्याय दिलाया जा सके, ठीक है। लेकिन उन्हें मिलता कहाँ, उनके चप्पल जो है घिस जाते हैं और उनकी जवानी जो है बुढ़ापे में बदल जाती है, सिर्फ इस आस में कि उन्हें न्याय मिल जाएगा। लेकिन भारत की न्याय व्यवस्था ऐसी है कि उन्हें न्याय नहीं मिलता है, ठीक है। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा 1976 में भारतीय संविधान में अनुच्छेद तीन सौ उनतालीस का जोड़ा गया था। तो भारतीय संविधान में उनतालीस उनतालीस का कब जोड़ा गया था? तो यह जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, जो कि कब हुआ था? 1976 में, ठीक है। समाज के, और क्यों जोड़ा गया था? क्योंकि समाज के कमजोर वर्ग के लोगों हेतु न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता उपलब्ध कराना यह इसका दायित्व था, किसका? लोक अदालत का। इसलिए जो है 1976 में भारतीय संविधान में एक संशोधन करके उनतालीस का जोड़ा गया था। लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, ये भी आपको पता है। राज्य सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ सतासी में उत्तर प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सतासी पारित किया जाता है। तो राज्य सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ सतासी में क्या पारित किया जाता है? उत्तर प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश राज्य विधिक प्राधिकरण सेवा कब पारित की जाती है? तो उन्नीस सौ सत्तासी में, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है उन्नीस सौ सतासी अधिनियम के तहत राज्य स्तर पर उत्तर प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण, जिला स्तर पर जिला विधिक सेवा प्राधिकरण और तहसील स्तर पर तहसील विधिक सेवा प्राधिकरण की स्थापना की गई है। तो एक बार फिर से आपको बता दें कि जो है राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण के अंतर्गत अधिनियम कौन सा था? तो अधिनियम उन्नीस सौ सतासी के अंतर्गत जो है राज्य स्तर पर उत्तर प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण, जिला स्तर पर जो है जिला विधिक सेवा प्राधिकरण और तहसील स्तर पर तहसील विधिक सेवा प्राधिकरण की स्थापना की गई है। किस अधिनियम के द्वारा? तो आपको बता देना है कि उत्तर प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण उन्नीस सौ सतासी के अंतर्गत, ठीक है, समझ में आया। अब आगे देखते हैं, लोक अदालत की स्थापना का विचार भारत के पूर्व, ये क्वेश्चन आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। लोक अदालत की स्थापना का विचार भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश पी एन भगवती द्वारा प्रस्तुत किया गया। तो आपसे पूछ सकता है कि जो है भारत में लोक अदालत की स्थापना का श्रेय किसके द्वारा दिया जाता है या किसे दिया जाता है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा न्यायाधीश पी एन भगवती द्वारा लोक अदालत की स्थापना का विवरण प्रस्तुत किया गया था।
नेक्स्ट है आपका मध्यस्थों की सहायता से, मध्यस्थ की सहायता से विवादों को निपटाने के लिए उच्च न्यायालय प्रयागराज और लखनऊ में दो मध्यस्थता केंद्र भी स्थापित किए गए हैं। मध्यस्थता का मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए आप एक बॉय है, एक गर्ल है, इनकी शादी कराने के लिए बीच में जो मीडिएटर होते हैं उन्हीं को कहा जाता है मध्यस्थता, ताकि दोनों करा दें, इनकी ब्याह हो जाए। ठीक है, तो इस प्रकार से मध्यस्थता की सहायता से विवादों को निपटाने के लिए उच्च न्यायालय प्रयागराज और लखनऊ में दो मध्यस्थता केंद्र भी स्थापित किए गए हैं। तो दो मध्यस्थता केंद्र कहाँ खोले गए हैं? एक तो प्रयागराज में और दूसरा लखनऊ में। नेक्स्ट है आपका राज्य राजस्व परिषद के बारे में हम देखेंगे। राजस्व के मामले में प्रधान न्यायालय की भूमिका राजस्व परिषद निभाती है। तो राजस्व के मामले में प्रधान न्यायालय की भूमिका कौन निभाता है? तो राजस्व परिषद, राजस्व परिषद निभाती है, जो प्रयागराज में स्थित है। तो क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा कि राजस्व के मामले में प्रधान न्याय न्यायालय की भूमिका कौन निभाता है? राजस्व परिषद निभाता है। और राजस्व परिषद की स्थापना कहाँ की गई है? तो प्रयागराज में की गई है। राजस्व के मामले में कलेक्टर या सहायक कलेक्टर द्वारा निर्णित होते हैं, यानी कि जो राजस्व का मामला होता है वह किसके द्वारा निर्णय लिया जाता है उसमें? तो कलेक्टर के द्वारा या सहायक कलेक्टर के द्वारा उसका निर्णय किया जाता है। लोकायुक्त के बारे में देखते हैं। प्रशासनिक सुधार आयोग की संतुति पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयुक्त या लोकायुक्त तथा उपलोकायुक्त अधिनियम 1975 को अधिनियमित किया गया। यानी कि जो है उप आपका अधिनियम 1975 के अंतर्गत जो है प्रशासनिक सुधार आयोग की संतुति पर उत्तर प्रदेश में लोक सेवा आयुक्त, जिसे क्या कहते हैं, लोकायुक्त और उप लोकायुक्त की स्थापना की गई थी। ठीक है, तो किस अधिनियम के द्वारा? तो 1975 अधिनियम के द्वारा उत्तर प्रदेश में लोकायुक्त की स्थापना की गई है। तो अधिनियम आपको याद रखना है। इसके बाद किसकी स्थापना की गई थी? तो लोकायुक्त की, ये भी याद रखेंगे। इस अधिनियम के तहत 14 सितंबर 1977 को राज्य का प्रथम लोकायुक्त किसे बनाया गया था? तो बनाया गया था विश्वम्भर दयाल को नियुक्त किया गया। तो उत्तर प्रदेश का प्रथम लोकायुक्त किसे बनाया गया था? तो विश्वम्भर दयाल को। और कब बनाया गया था? तो 14 सितंबर 1977 को बनाया गया था। ठीक है, तो जैसे अधिनियम पास कब हुआ था? तो लोकायुक्त का अधिनियम पास हुआ था 1975 में। उसी के दो साल बाद जो है प्रथम लोकायुक्त बनाया गया था विश्वम्भर दयाल को। इसके बाद लोकायुक्त की सहायता के लिए उप लोकायुक्त की भी नियुक्ति की गई है। तो लोकायुक्त की मदद करने के लिए उप लोकायुक्त की नियुक्ति की गई है। आपको पता है कि जैसे अब तो देखो पहले क्या होता था, डिप्टी सीएम नहीं होते थे, ठीक है, तो अब से क्या होने लगा कि डिप्टी सीएम भी होने लगे हैं। ठीक है, तो डिप्टी सीएम का क्या कार्य होता है? वही कार्य होता है कि सीएम की हेल्प करें। तो वर्तमान में लोकायुक्त तथा उप लोकायुक्त का कार्यकाल कितना है, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। मैं आपको दिखा दूंगा, अभी मैंने लिख के रखा है, प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा गया था। वर्तमान में लोकायुक्त तथा उप लोकायुक्त का कार्यकाल कितना है? तो इनका कार्यकाल होता है आठ वर्ष।
इस पद पर सेवानिवृत्त न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है, यानी कि जो न्यायाधीश रिटायर हो जाते हैं उन्हीं को जो है लोकायुक्त बनाया जाता है। यह कार्यपालिका के प्रभाव से मुक्त तथा स्वतंत्र होता है। का यह इस पर जो है कार्यपालिका का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है या उनके अधिकार क्षेत्र से बाहर होता है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त कौन है? तो संजय मिश्रा है। इसे भी आप याद रख सकते हैं कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त कौन है, तो संजय मिश्रा है। और पहले कौन थे? तो विशंभर दयाल थे। नेक्स्ट है आपका लोकायुक्त इस अधिनियम के तहत किसी व्यक्ति या नागरिक की शिकायत पर, ध्यान से देखेंगे इनका सिर्फ कार्य क्या है और क्वेश्चन तो नहीं पूछा जाएगा लेकिन आप देखेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। तो लोकायुक्त इस अधिनियम के तहत किसी व्यक्ति या नागरिक की शिकायत पर भ्रष्टाचार एवं कुप्रशासन से जुड़े मंत्री, राज्य सरकार की विधायिका तथा अधिकारियों कर्मचारियों के विरुद्ध जांच कर सकता है। ठीक है, दो बार पढ़ने से कोई मतलब नहीं है, एक बार में आपको समझ में आ गया होगा, दोबारा उसे क्या पढ़ें। ठीक है, आपको तो क्लियर हो गया होगा कि जो है लोकायुक्त का कार्य क्या होता है। तो राज्य मानवाधिकार आयोग, उत्तर प्रदेश में मानवाधिकारों के संरक्षण हेतु मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम कब आया था? तो उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में आया था। किसी का जन्मदिन होगा इस तारीख को, उससे आप रिलेट कर लेना, ठीक है, क्योंकि मानव का अधिकार के लिए जो सरकार, उत्तर प्रदेश की सरकार आरक्षण देती है, उनको संरक्षा देती है, उसी को क्या कहा जाता है? मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम। और कब आया था? तो उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में आया था। के तहत उत्तर प्रदेश राज्य राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन 4 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे को किया गया था। अधिनियम कब आया था? तो मानवाधिकार संरक्षण का अधिनियम आया था उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में, लेकिन इसका आयोग कब गठित किया गया था? तो 4 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी में, मतलब तीन साल बाद जो है राज्य मानवाधिकार का आयोग का गठन किया गया था। अधिनियम पूछे तो तिरानवे में, गठन पूछे तो उन्नीस सौ छियानवे में। जबकि औपचारिक रूप से 7 अक्टूबर 2002 को इसका गठन किया गया। ठीक है, आयोग का गठन किया गया था कब? आयोग का गठन किया गया था, लेकिन जब औपचारिक रूप से इसका कार्य कब से प्रारंभ हुआ था तो बहुत कंफ्यूजन है। एक बार अधिनियम आया था तिरानवे में और इसका आयोग का गठन कब किया गया था? तो 4 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे में, लेकिन इसे औपचारिक रूप से कब मान्यता मिली थी? तो 7 अक्टूबर 2002 को। कब मिली थी? तो 7 अक्टूबर 2002 को मिली थी। नेक्स्ट है आपका कि उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के प्रथम न्यायमूर्ति कौन थे? तो ये थे एपी मिश्रा। एपी मिश्रा जो है ये उत्तर प्रदेश के प्रथम मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष बने थे। जबकि आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान अध्यक्ष हैं न्यायमूर्ति बालकृष्ण नारायण। तो पहले और लास्ट दोनों मैंने लिख दिया है। तो आपको पहला मानवाधिकार आयोग के उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे एपी मिश्रा, और वर्तमान में कौन है? तो न्यायमूर्ति बालकृष्ण नारायण है। राज्य सूचना आयोग के बारे में देखते हैं।
थोड़ा सा वीडियो बड़ा बन जाएगा तो आप लोग थोड़ा सा प्लीज़ मैनेज करना, क्योंकि कंटेंट ज़्यादा है और उत्तर प्रदेश की राजनीति को एक पार्ट में पढ़ाना मुश्किल था, इसलिए दो पार्ट लेकर आए हैं और थोड़ा बड़ा ये बनने वाला है। ठीक है स्टूडेंट, बस आप सभी बने रहें, मैं आप सभी को एक प्रश्न इससे बाहर नहीं जाने दूंगा। ठीक है, तो राज्य सूचना आयोग इसके बारे में देखते हैं। तो सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत राज्य सरकार द्वारा राज्य सूचना आयोग का गठन कब किया गया? तो 14 सितंबर 2000 को किया गया था। तो अगर पूछे कि भारत में जो है राज्य सूचना का अधिनियम कब आया था, तो भारत में भी आ गया था 2005 में। ठीक है, उसी के आधार पर राज्य में जो है राज्य सूचना आयोग का गठन कब कर दिया गया था? तो चौदह सितंबर उन्नीस सौ सॉरी चौदह सितंबर 2005 को किया गया था। राज्य के प्रथम सूचना आयुक्त कौन है? तो ये थे न्यायमूर्ति एम ए खान। कौन थे? तो सूचना आयुक्त थे एम ए खान, जिनकी नियुक्ति 22 मार्च 2006 को की गई। वर्तमान में राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? तो श्री भावेश कुमार सिंह है। कौन है वर्तमान में सूचना आयुक्त, राज्य सूचना आयुक्त कौन है? तो ये हैं श्री भावेश कुमार सिंह। पहला ये मतलब वर्तमान में भावेश कुमार सिंह है और पहले कौन थे? तो न्यायमूर्ति एम ए खान थे। राज्य सूचना आयुक्त को पुनर्नियुक्ति की पात्रता नहीं होती, यानी कि राज्य जो सूचना आयुक्त हैं उनको आप पुनर्नियुक्ति नहीं कर सकते हैं। ठीक है, इनमें पुनर्नियुक्ति की पात्रता नहीं होती है, इन्हें दोबारा नियुक्ति नहीं दी जा सकती। नेक्स्ट है राज्य मुख्य सूचना आयुक्त तथा राज्य सूचना आयुक्त का कार्यकाल कितना होता है? तो वो कार्यकाल इनका पाँच वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक होती है। तो राज्य मुख्य सूचना आयुक्त तथा राज्य सूचना आयुक्त का जो कार्यकाल होता है उनका या तो पाँच वर्ष पूरा हो जाए उनका कार्य, या फिर उनकी उम्र कितनी हो जाए पैंसठ वर्ष। मान लीजिए कि उन्हें जो है राज्य मुख्य सूचना आयुक्त कब बनाया गया? तिरसठ साल की उम्र में। ठीक है, तो वो दो साल सिर्फ अपनी ड्यूटी करेंगे, क्योंकि उनका उम्र कितना पूरा हो जाएगा तो पैंसठ साल पूरा हो जाएगा, तब उन्हें रिटायरमेंट कर दिया जाएगा, या फिर उनका कार्यकाल पूरा हो जाए तो कार्यकाल तिरसठ से अगर पाँच जोड़ेंगे तो अड़सठ हो जाएगा, तो इसलिए उनके उम्र को यहाँ पर ज़्यादा तवज्जो दिया जाएगा। राज्य महिला आयोग के गठन देखते हैं कि उत्तर प्रदेश में राज्य महिला आयोग का गठन कब किया गया था, इसके बारे में देखते हैं। तो उत्तर प्रदेश राज्य महिला आयोग अधिनियम कब आया था? तो 2004 में आया था। ठीक है, और इसका संशोधित रूप कब आया था? तो जो है महिला आयोग अधिनियम का संशोधित रूप आया था 2013 में, और अधिनियम कब आया था? तो 2004 में आया था। इसी अधिनियम को संशोधित रूप कब किया गया? तो 2013 में के अंतर्गत 26 अप्रैल 2013 को राज्य महिला आयोग का गठन पुनर्गठन किया गया। तो राज्य महिला आयोग का गठन कब, पुनर्गठन कब किया गया था? तो 26 अप्रैल 2013 को। अधिनियम पूछे तो 2004 में, अगर अधिनियम में संशोधित रूप पूछे तो 2013 में। 6 अगस्त 2018 को बिमला बाथम ने उत्तर प्रदेश राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष का पद ग्रहण किया। तो याद रखेंगे कि वर्तमान में कौन है? तो 6 अगस्त 2018 को बिमला बाथम ने उत्तर प्रदेश राज्य महिला आयोग के अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया है।
नेक्स्ट अब देखते हैं कारागार प्रशासन एवं सुधार। अब हम जेल जेल के बारे में थोड़ा सा जो उत्तर प्रदेश का जेल कारागार प्रशासन है उसके बारे में भी हम थोड़ी सी जानकारी कलेक्ट करने वाले हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, direct previous year question solve करेंगे, ठीक है। तो 10 से 15 मिनट की वीडियो और होने वाली है। तो वर्तमान में राज्य में 5 केंद्रीय कारागार कार्यरत हैं। तो उत्तर प्रदेश में जो है पूरे देश का कितना केंद्रीय कारीगर है, अरे केंद्रीय कारागार है, तो उत्तर प्रदेश में 5 केंद्रीय कारागार हैं और कहाँ कहाँ पर है इसको देख लेते हैं और इनकी स्थापना कब की गई थी इसे भी देखते हैं। तो केंद्रीय कारागार और इनका स्थापना वर्ष बरेली में है, जिसकी स्थापना कब हुई थी तो अठारह सौ सैंतीस में। आगरा में है तो इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ चौवन में। फतेहगढ़ में है, इसकी स्थापना अठारह सौ अड़सठ में। और नैनी प्रयागराज में है तो इसकी स्थापना कब हुई थी तो अठारह सौ उनहत्तर में। पांचवा होता है वाराणसी और इसकी स्थापना कब हुई थी तो अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी में। अब इसके बारे में हम जानकारी और कलेक्ट करते हैं। जो कारागार प्रशासन है, उत्तर प्रदेश के तथा अन्य राज्यों के कारागार कर्मियों के प्रशिक्षण के लिए संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्था कहाँ स्थित है? लखनऊ में। तो उत्तर प्रदेश के तथा अन्य राज्यों के जो कारागार कर्मियों को प्रशिक्षित करने के लिए किस प्रशिक्षण कारागार में लाया जाता है तो उनका नाम हो जाता है संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण में लाया जाता है, जो कहाँ पर है? लखनऊ में है। तो आप याद कर सकते हैं कि क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि जो कर्मी, जो कारागार कर्मियों को प्रशिक्षण देने के लिए किस प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना उत्तर प्रदेश में की गई है, तो आपको चार जो है केंद्रीय कारागार का नाम दे दिया जाएगा, उसमें संपूर्णानंद कारागार का भी नाम रहेगा। तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी बी सी, जिस पर रहेंगे संपूर्णानंद कारागार उस पर आपका सही हो जाएगा। कारागारों में निरुद्ध अच्छे व्यवहार करने वाले, जो अच्छे व्यवहार करने वाले कैदियों को निरुद्ध रूप किए जाने हेतु, मतलब उनको और अच्छा बनाने के लिए उन्नीस सौ उनचास में केंद्रीय कारागार लखनऊ स्थापना इसकी कब की गई थी तो उन्नीस अठारह सौ सड़सठ में लखनऊ को आदर्श कारागार बनाया गया है। जो कैदी होते हैं उनका अच्छा व्यवहार होता है तो उनके लिए एक अलग से कारागार बनाया गया है जिसका क्या नाम है? आदर्श कारागार। और कहाँ पर बनाया गया है? लखनऊ में, जिसकी स्थापना कब की गई थी तो उन्नीस सौ अड़सठ में की गई थी, ठीक है। तो इसे आप याद रखेंगे। जिसका क्या नाम था तो केंद्रीय कारागार था, लेकिन उसका नाम अब बदल के क्या नाम रख दिया गया? आदर्श कारागार। तो ये कहाँ पर है? लखनऊ में। नेक्स्ट है नारी बंधन निकेतन, ये कहाँ है तो लखनऊ में। तो नारी बंधन निकेतन लखनऊ के अलावा अलीगढ़ एवं अयोध्या में महिला कारागार स्थापित किया गया है। तो महिलाओं के लिए जो कारागार स्थापित किया गया, किया गया है तो उसे क्या कहा जाता है? नारी बंधन निकेतन, जो लखनऊ में भी है, अलीगढ़ में है और अयोध्या में है। एक वर्ष से अधिक सजा पाने वाले 18 से 23 वर्ष की आयु के अल्पवयस्क बंदियों को किशोर सदन बरेली में रखा जाता है। जो एक वर्ष से अधिक सजा पाए हुए होते हैं और उनकी उम्र कितनी रहे? 18 से 23 वर्ष, यानी कि उन्हें क्या कहा जाता है? अल्पवयस्क कहा जाता है। तो उस इस प्रकार के बंदियों को कहाँ रखा जाता है? किशोर सदन बरेली में रखा जाता है।
नेक्स्ट है आपका प्रशासनिक सुगमता की दृष्टि से प्रदेश को नौ कारागार परिक्षेत्रों में बांटा गया है। तो प्रदेश में जो है कितने प्रकार के प्रशासनिक सुगमता केंद्र खोले गए हैं, कारागार क्षेत्र खोले गए हैं, तो नौ है। कौन कौन से? गोरखपुर, लखनऊ, प्रयागराज, बरेली, मेरठ, आगरा, कानपुर, अयोध्या, वाराणसी। तो इन नौ जगहों पर प्रदेश में नौ प्रकार के परिक्षेत्रों की स्थापना की गई है। नेक्स्ट है आपका कि प्रदेश के सभी कारागारों में बंद निरक्षर कैदियों को साक्षर किए जाने के लिए एक पढ़ाए एक तथा नया सवेरा कार्यक्रम कारागारों में संचालित है। यानी कि कह सकते हैं जो पढ़े लिखे कैदी नहीं हैं उनको साक्षर बनाने के लिए उत्तर प्रदेश की जो जेलें हैं उनमें कौन सा कार्यक्रम चलाया जा रहा है, तो उसमें एक पढ़ाई एक कार्यक्रम चलाया जा रहा है और एक कार्यक्रम और चलाया जा रहा है नया सवेरा। ये दो कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं जो कारागार में बंद कैदी हैं उनको साक्षर बनाने के लिए। आतंकवादी हमलों से निपटने के लिए राज्य की राजधानी लखनऊ में एक कमांडो ट्रेनिंग सेंटर बनाया जा रहा है। आतंकवादियों से निपटने के लिए राज्य की राजधानी लखनऊ में एक कमांडो ट्रेनिंग भी बनाया जा रहा है, कमांडो ट्रेनिंग सेंटर भी बनाया जा रहा है। कहाँ? लखनऊ में। आप प्रवासी भारतीय प्रकोष्ठ, इसके बारे में भी थोड़ा सा देखते हैं कि जो बाहर से आए हुए व्यक्ति होते हैं व्यक्ति होते हैं उनके बारे में, उनके लिए राज्य सरकार क्या क्या सुविधाएं उपलब्ध कराती है उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा एक पृथक एनआरआई विभाग का गठन किया गया है जो अप्रवासी भारतीयों की समस्याओं के निराकरण से संबंधित है। ठीक है, जो अप्रवासी भारतीय होते हैं जो विदेशों से भारत में आते हैं उनको कोई प्रकार की समस्या ना हो, उनको अगर कोई समस्या है तो उनके निराकरण से संबंधित जो है प्रदेश सरकार किसका गठन करी है, एनआरआई विभाग का गठन किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा। तो यह विभाग जो है राज्य के विकास हेतु प्रवासी भारतीयों के ज्ञान, कौशल और वैश्विक पहुंच का लाभ उठाने के लिए कार्य करेगा। इस विभाग के निम्नलिखित उद्देश्य हैं। अब देखते हैं कि एनआरआई विभाग के कौन-कौन से उद्देश्य हैं जो अप्रवासी भारतीयों को लाभ पहुंचा सकते हैं। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश मूल के अप्रवासी भारतीयों को उत्तर प्रदेश एनआरआई कार्ड प्रदान करता है। जो अप्रवासी भारतीय भारतीय हैं, जो अप्रवासी मूल के भारतीय, जो भारतीय मूल के अप्रवासी भारतीय हैं उनको उत्तर प्रदेश सरकार ने क्या दिया है, एनआरआई कार्ड दे दिया। मतलब कि जिनका जन्म कहाँ पर हुआ हो, भारत में हुआ हो, वो जाके किसी दूसरे देश में बस गए हों, फिर वहाँ से अगर आ, आ रहे हैं तो उनके लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने एनआरआई कार्ड प्रदान किया है। अप्रवासी भारतीयों द्वारा किए गए उल्लेखनीय कार्य के लिए उन्हें उत्तर प्रदेश एनआरआई सम्मान भी प्रदान किया जाता है। तो जो मूल अप्रवासी भारतीय हैं अगर वो उल्लेखनीय कार्य करते हैं तो उत्तर प्रदेश सरकार उन्हें जो है एनआरआई सम्मान भी प्रदान करती है।
नेक्स्ट है आपका उत्तर प्रदेश माइग्रेट रिसोर्स सेंटर यानी यूपीएमआरसी की स्थापना लखनऊ में की गई है। यूपीएमआरसी की स्थापना कहाँ की गई है? लखनऊ में। यूपीएमआरसी का फुल फॉर्म क्या हो जाता है? तो उत्तर प्रदेश माइग्रेट रिसोर्स सेंटर। अब हम राजनीतिक पेंशन के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है, कि राजनीतिक पेंशन किसे किसे उत्तर प्रदेश में दिया जाता है, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो 6 अगस्त 1975 को, 6 अगस्त 1975 में पेंशन अनुदान हेतु पेंशन नियमावली प्रख्यापित की गई है, यानी कि पेंशन आयोग की स्थापना कब की गई है उत्तर प्रदेश में? तो 6 अगस्त 1975 से की गई है। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी कल्याण परिषद की स्थापना वर्ष 1937 में की गई है। तो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी कल्याण परिषद की स्थापना कब की गई है? तो 1973 में की गई है। इसके पदेन अध्यक्ष राज्य के मुख्यमंत्री होते हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी कल्याण परिषद है इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं राज्य के मुख्यमंत्री। वर्ष 1976 से लेकर 77 में, 1976 से 77 में उत्तर प्रदेश स्वतंत्रता सेनानी कल्याण संस्थान की स्थापना कहाँ की गई है? लखनऊ में की गई है। तो स्वतंत्रता सेनानी कल्याण संस्थान की स्थापना कहाँ की गई है? यह की गई है लखनऊ में 1976 से 77 में की गई थी, जिसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो सीएम होते हैं। राजधानी लखनऊ में, राजधानी लखनऊ में एक सेवा सदन की स्थापना की गई है। राजधानी लखनऊ में एक सेवा सदन की स्थापना की गई है जो प्रदेश के वृद्ध एवं निराश्रित स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के लिए आवास एवं भोजन की व्यवस्था सुलभ कराती है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। और उत्तर प्रदेश से संबंधित जो राजनीतिक व्यवस्थाएं थी उसको मैंने पढ़ा दिया है। अब मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको सॉल्व कराने वाला हूं, बस आप सभी पूरा देखना। 20 से 25 क्वेश्चन है जो कि आपको आसानी से याद भी हो जाएगा और आपके लिए एग्जाम में इंपॉर्टेंट रोल भी अदा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं एग्जाम कैप्सूल में। तो हमारा प्रश्न हो जाता है, उत्तर प्रदेश वित्त निगम का मुख्यालय कहाँ है? तो उत्तर प्रदेश वित्त निगम का मुख्यालय है कानपुर में। इसके बाद उत्तर प्रदेश मूल्य वर्धित कर वैट लागू हुआ। तो उत्तर प्रदेश में मूल्य वर्धित वैट कब लागू हुआ था? तो 1 जनवरी 2008 से। उत्तर प्रदेश में मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज है, यानी कि शेयर मार्केट का उत्तर प्रदेश में कहाँ पर मान्यता प्राप्त स्टॉक एक्सचेंज है? तो यह कानपुर में है। उत्तर प्रदेश में लघु एवं मध्यम उपक्रमों को जिसके द्वारा दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराया जाता है वह है उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम। नेक्स्ट है आपका पांचवा प्रश्न है, राष्ट्रीय चैम्बर ऑफ उद्योग एवं वाणिज्य उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है आगरा में। उत्तर प्रदेश के व्यापार कर क्षेत्रों में किसका राजस्व संग्रह में उच्चतम स्थान है? तो उस समय पर जब पूछा गया था तो लखनऊ का था।
नेक्स्ट आपका नोएडा उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो यह गौतम बुद्ध नगर में स्थित है। आठवां प्रश्न है आपका, उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त किसे अपना त्यागपत्र संबोधित करेंगे? तो आपका सही जवाब हो जाएगा राज्यपाल, क्योंकि राज्यपाल इनकी नियुक्ति भी करते हैं। ठीक है, और मैंने बताया था कि लोकायुक्त का कार्यकाल कितना होता है, तो इनका कार्यकाल होता है आठ वर्ष। ठीक है, आठ ईयर। पीएसी विद्रोही पीएसी विद्रोह के समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? तो ये थे कमलापति त्रिपाठी। ग्यारहवां प्रश्न है, यूनाइटेड प्रोविंस कब उत्तर प्रदेश बना? यानी कि यूनाइटेड प्रोविंस कब बदल के जो है उसका नाम उत्तर प्रदेश रख रख दिया गया था? तो 1950, 24 जनवरी 1950 को। उत्तर प्रदेश में विधान परिषद वित्त विधेयक को कितने दिन विलंबित कर सकता है? तो 14 दिन तक उसे अपने पास रख सकता है। उत्तर प्रदेश में कौन सा ऐसा समुदाय है जिसमें खाप पंचायत व्यवस्था एक परंपरागत सामाजिक संगठन के रूप में पाई जाती है? तो खाप पंचायत व्यवस्था किसमें पाई जाती है, किस समुदाय में? तो यह जाट समुदाय में पाया जाता है। और जाट समुदाय उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में रहते हैं? तो यह पश्चिमी क्षेत्र में रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका तेरहवां प्रश्न, उत्तर प्रदेश किस क्षेत्रीय परिषद का सदस्य है? तो यह मध्य क्षेत्रीय परिषद का सदस्य है। मैंने आपको बताया था, अगर आप करंट अफेयर की क्लास देख रहे होंगे, नहीं तो थोड़ा सा आपको रिवीजन करवा देते हैं कि जो है अपने भारत में जो है कितने रीजनल क्षेत्र पाए जाते हैं, यानी कितने क्षेत्रीय परिषद पाए जाते हैं, तो पांच पाए जाते हैं। जल्दी जल्दी पांच पाए जाते हैं। कौन कौन से? एक आपका नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। ठीक है, तो इसका जो है मुख्यालय, नॉर्थ का मुख्यालय कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। और इसके बाद साउथ का कहाँ पर है? तो यह चेन्नई में है। और पूर्व का कहाँ है? तो कोलकाता में है। और पश्चिम का मुख्यालय कहाँ है? तो पश्चिम क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय हो जाता है मुंबई में। तो उत्तर प्रदेश के बारे में जो ये प्रश्न पूछा गया है, एक बार दिखा दें, जो उत्तर प्रदेश किस क्षेत्रीय परिषद का सदस्य है, तो किस क्षेत्रीय परिषद के अंतर्गत उत्तर प्रदेश आता है? तो आप देख सकते हैं जो मिडिल में है, तो बीच में जो है ये आपका हो जाता है ईस्ट, मतलब जो मिडिल में है यम, जो मिडिल में है तो इसके अंतर्गत आपका आ जाता है उत्तर प्रदेश, जो कि इसका मुख्यालय कहाँ पर है? प्रयागराज में। तो प्रयागराज में मध्य क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय है। और उन्नीस सौ इकहत्तर में, उन्नीस सौ इकहत्तर में एक क्षेत्रीय परिषद की स्थापना और की जा, की जाती है, जो नॉर्थ ईस्ट में यहाँ पर की जाती है, नॉर्थ ईस्ट में की जाती है, जिसका मुख्यालय कहाँ है? शिलांग में। कहाँ पर है? शिलांग में है इसका मुख्यालय। और जो है इन सभी क्षेत्रीय परिषद का अध्यक्ष कौन होते हैं? तो जो गृह मंत्री होते हैं, यानी होम मिनिस्टर होते हैं, वही जो है इन क्षेत्रीय परिषद के अध्यक्ष होते हैं। तो आप याद कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश की स्थिति जो है भारत के बीच में है, तो इसलिए पूछा गया है क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश की क्षेत्रीय परिषद का सदस्य है, तो मध्य क्षेत्रीय परिषद का सदस्य है। आप पूछ सकता है कि मध्य क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय कहाँ है, तो प्रयागराज में। नॉर्थ का पूछे तो दिल्ली, ईस्ट का पूछे यानी पूर्वी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय कोलकाता में, और दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय चेन्नई में, पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय मुंबई में और मध्य क्षेत्रीय परिषद प्रयागराज और उत्तर पूर्व क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय कहाँ पर है? तो यह है शिलांग में। इसकी स्थापना कब की जाती है? तो उन्नीस सौ इकहत्तर में की जाती है, मैंने आपको बता दिया था। और बाकी की स्थापना, क्षेत्रीय परिषद की स्थापना तो आज़ादी के समय कर दी गई थी। ठीक है, तो वीडियो बड़ी कर रहे हैं आप लोग, आपको बताना भी मेरा फर्ज है जिससे आपको एक भी क्वेश्चन बाहर ना जाए। तो उत्तर प्रदेश के नगरों में महापौर का निर्वाचन होता है सीधे नगर के निर्वाचकों द्वारा। मुख्य, मैंने ये क्वेश्चन आपको बताया था कि अब ये क्वेश्चन आने वाला है, तो मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कहाँ पर है? तो इसकी स्थापना की गई है कानपुर में। उत्तर प्रदेश में कुटुंब न्यायालय किस विषय पर, किस विषय संबंधी सुनवाई नहीं करता है? इतर वैवाहिक मामले, मतलब जिनकी शादी नहीं होती है, तो जो है अगर शादी नहीं हुई होगी तो कुटुंब न्यायालय उनकी सुनवाई नहीं करेगा। तो स्पेशली जो है वैवाहिक जोड़ों के लिए कुटुंब न्यायालय जो है उसकी सुनवाई करता है। तो अगर आपकी शादी नहीं होगी, नहीं हुई होगी तो आप कुटुंब न्यायालय में नहीं जा सकते, आपको डंडे मार के भगा दे देंगे। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, अब तक उत्तर प्रदेश में कितनी महिलाएं मुख्यमंत्री बन चुकी हैं? तो आपको पता ही होगा, मायावती जी, सुश्री मायावती जी और सुचेता कृपलानी जी। गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय कहाँ पर है? तो यह ग्रेटर नोएडा में है। उत्तर प्रदेश का इकहत्तरवां, जब पूछा गया था तो उस समय पर नया नया उत्तर प्रदेश का इकहत्तरवां जनपद बना था, तो कौन सा बना था? तो काशीराम नगर बना था। भारत में किस राज्य का लोकसभा व राज्यसभा में प्रतिनिधि सर्वाधिक है? आपको पता है कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक लोकसभा और राज्यसभा सीट किस राज्य में है? तो उत्तर प्रदेश में है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में देश के प्रथम पुलिस संग्रहालय की स्थापना की गई है? तो उत्तर प्रदेश के किस जिले में देश का प्रथम पुलिस संग्रहालय कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो यह गाजियाबाद में। उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त पद की नियुक्ति की जाती है। लोकायुक्त पद की नियुक्ति मैंने बताया था किसके द्वारा? राज्यपाल के द्वारा। और लोकायुक्त अगर अपना त्याग पत्र देंगे तो राज्यपाल को देंगे। और लोकायुक्त का कार्यकाल कितना होता है? तो यह आठ साल होता है। नेक्स्ट आपका उत्तर प्रदेश में विधानमंडल के दो सदन यानी कि विधानसभा और विधान परिषद, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में विधानमंडल के दो सदन किस वर्ष अस्तित्व में आए थे? तो उन्नीस सौ सैंतीस में। नेक्स्ट है आपका उत्तर प्रदेश का पहला राज्यपाल कौन था? तो 1950 में जब उत्तर प्रदेश का नाम बदलकर क्या रख दिया, सॉरी, जब यूनाइटेड प्रोविंस का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश रख दिया जाता है तो उस समय पर उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन बनाए जाते हैं? तो होरमा सजी फिरोज शाह मोदी, होरमा सजी फिरोज शाह मोदी उत्तर प्रदेश के पहले राज्यपाल बनाए जाते हैं। तो आज का लास्ट प्रश्न है स्टूडेंट, उत्तर प्रदेश में किस लोकायुक्त का कार्यकाल सर्वाधिक रहा है? तो उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक लोकायुक्त का कार्यकाल रहा है न्यायमूर्ति एन के मल्होत्रा, मेहरोत्रा है, मल्होत्रा नहीं, सॉरी, क्या नाम है, एन के मेहरोत्रा। तो स्टूडेंट आज हमने उत्तर प्रदेश से संबंधित राजनीतिक और प्रशासनिक सुधार से संबंधित टॉपिक कंप्लीट कर लिया है विथ क्वेश्चन के साथ। तो ये दो पार्ट में कंप्लीट हुआ है। पहला पार्ट जो है पचास मिनट का रहा होगा आई थिंक, और दूसरा एक घंटे का, क्योंकि बड़ा है पूरा उत्तर प्रदेश को। जब से उत्तर प्रदेश को आज़ादी में, मतलब उत्तर प्रदेश का जब से नामकरण किया गया था चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से, तब से लेकर और दो हज़ार बाईस तक जो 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 घटनाएं घटी हैं उत्तर प्रदेश के साथ, सभी राजनीतिक व्यवस्थाएं मैंने बता दिया है। तो प्लीज़, मेहनत बहुत लगी थी, तीन दिन से लिख रहे थे, इसलिए कल का बीच में गैप कर दिए, तो उसके लिए सॉरी, क्षमा चाहते हैं। तो स्टूडेंट, आप सभी यूपी स्पेशल से संबंधित जितनी टॉपिक आती हैं उसे जरूर देखा करें, ठीक है। ज़्यादा तो मैं नहीं ला पाता क्योंकि अकेले हूँ, कार्य करता हूँ, अकेले कार्य करने में समय लग जाता है, तो ज़्यादा टॉपिक नहीं दे पाता हूँ, तो उसके लिए भी क्षमा चाहता हूँ। बट जितना दे रहा हूँ उतना आप देख लें, और बाकी आपको मैं रोकूंगा नहीं, किसी कहीं से भी पढ़ें, बस आपको एक सीट चाहिए और आपको मेहनत करना है मेरे साथ, और मैं भी साथ साथ आपके मेहनत करूँगा। तो कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी को प्यारा सा जय हिंद, जय भारत।